मुझे दोस्तों मैं आपका दोस्त राधेशाम भाउसार आज हम बात करेंगे लॉंडरी बिजनेस से रिलेटेड कई जगा पे औरेंज जोन में ग्रीन जोन में लॉंडरी बिजनेस कुलने लगे हैं तो लोग मुझे पूछ रहे हैं कि सर अभी हमारे बिजनेस थोड़े थोड़े टाइम के लिए या कुछ टाइमिंग के हिसाब से हमारे शॉप खुलने लगे हैं हमारे पास काम भी थोड़ा बहुत आ रहा है तो हम कैसे करें हाइजिन कपड़ों को कैसे करें तो इसी क्वेस्चन का आंसर मैं आपको देने वाला हूँ और लॉगडाउन 3.0 ये लॉगडाउन 3.0 नहीं है बलकि ये री ओपनिंग 1.0 है अगर लॉगडाउन खुलने वाला है तो एकडम से सारा कुछ नहीं खुल जाएगा step by step खुलेगा अभी तो आप देख रहे हो wine shop खुल गई है लंबी लंबी कतारे distance maintain करते हुए social distance maintain करते हुए wine shop के आगे भीड जमी है social distance का पालन कर रहे है जैसे wine shop खुली है वैसे और भी बहुत सारे businesses खुलने वाले है भीरे धीरे step by step orange zone में और green zone में laundry business खुलने लगे है friends कई जगा पे खुलने लगे है और कई जगा पे बिलकुल भी strictly बंध है अभी तेलंगाना में भी 29 में तक lockdown तेलंगाना में जारी रहेगा continue रहेगा और भी कई state में lockdown और भी बढ़ सकता है लेकिन फिलाल हम बात करते हैं जहाँ जहाँ प directly कपड़ों को touch करते हो और वही हाथ आपके मुँ में आपके आखो पर skin में लगते हैं तो यही से coronavirus का spread होता है बहुत अच्छा होगा काम नहीं लेना लेकिन अगर काम लेना ही है क्योंकि पैसों की जरूरत है मैने से काम नहीं हुआ है बिलकुल भी हमारे गर में पैसा नही तो अगर आपको काम करना है तो surgical clothes पहनिए जो construction में ग्लोज आते हैं और उसके बाद में dying का काम अगर होता होगा कई पर रबबर के इतने बड़े-बड़े ग्लोज आते हैं थोड़े से हवी होते हैं काम करने में आपको अच्छे से काम करने में थोड़ा problem होगा लेकिन hybrid हो होते हो जाएगा मास्क हमेशा पहन नहीं आपको जब जब आप शॉप में हो direct contact आपका आना ही नहीं चाहिए और अगर आप मास्क पहनते हो ग्लोज पहनते हो तो आईरनी के कपड़े अगर आप लेते भी हो अगर आप बोलते हो कि हम एक गंटे में दो गंटे में तो ऐसा करने से बचें आप कपड़े कम से कम एक दिन के बाद में या दो दिन के बाद में आईरनी करके दीजिएं कपड़ों में जो अगर आयरणी करोंगे तो थोड़ा रिस्क कम हो जाएगा फिर भी आपको ग्लोस पहन नहीं है और मास्क पहन नहीं है कपड़े जो धुले होते हैं अभी अच्छा मोसम है तो कपड़े अच्छे से ड्राइव होने के बाद महीं आपके पास आते हैं तो उसमें चांसे कम है को को ग्लोज पहन्न लिजए खाना घाने से हथ को samurai काम को और करकाना है तो आप आयरն िख्ड काम कर सकते हों उसके बाद में मैं वाशिंग का काम इस में थोड़ा सा ज्यादा केर्फुली रहना है अगर वाशिंग के लिए काम आता है है हमारे पास तो अपने को पता ही है कि वह हाईजीन नहीं है और हाईजीन करने के लिए अपने पास आये हैं लॉंड्री बिजनेस में एक बात बहुत ही अच्छा है मैं यहापे मेंशन कर देता हूं लोगों को न हाईजीन का अवेरनेस अभी आगे और भी जादा होगा जो में कपड़े एक दिन पहनने के बाद में वाशिंग के लिए देंगे तो काफी अच्छा रहेगा हमारा बिजनेस भी बढ़ेगा जो भी हमारा लॉस हुआ है पीछे वह थोड़ा सा क्लेर हो जाएगा और जो भी कपड़े हाईजीन करने के लिए आएंगे न तो सिंपल एक आप माटेरियल यूज हो रहा है जो आप कॉलनी सैनिटाइज हो रही है अपर्मेंट सैनिटाइज हो रहे है और उसमें ब्लीच ही है सोडियम हाइपोग्लोराइड सोलूशन लिख्विड का ही स्प्रे होता है हर जगा पे सैनिटाइज करने के लिए तो बस यही है जिस जि जिस मटेरियल से सो यानि फोम बनता है जाग बनता है ना तो वो कोलेस्ट्रॉल जो कोरोना वाइरस का जो बाहरी लेयर होता है ना कोलेस्ट्रॉल का उसको निश्क्रिय कर देता है उसको मार देता है जिस जिस केमिकल से जाग होता है तो जाग वाले केमिकल आप पहले यू होने वाले हैं और आपको करना है कपड़ों को आप हाइड्रो करोंगे और कपड़ों को धूप में अगर अच्छे से सुखाओगे तो कपड़े 100% हाइजीन होने वाले हैं लेकिन उससे पहले कपड़ा जब कस्टमर लेके आता है ना तो उसमें जाधा ध्यान देने की जरूर एक भी आदमी आपके शॉप में आपकी लॉंडरी शॉप में विदाउट मास का विदाउट हैंड ग्लोज का नहीं रहना चाहिए यह बात सिंपल है लेकिन अगर कहीं यह बात ध्यान में रखिए बहुत ज़्यादा जरूरी है अगर आप इफेक्ट होते हो ना कोरोना वा नहीं की तो थोड़ा सा बचो इससे अगर नहीं कर सकते हो पैसों की जरूरते काम करना यह तो ज्यादा से ज्यादा केरफुली कीजिए सैनिटाइज कीजिए अपने आपको शॉप को भी अच्छे से सैनिटाइज कीजिए काउंटर को एक बकेट सोडियम हाइपो क्लोराइ उसको पीजिए सप्टे है इसे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए निचे लाल कलर का बतने उसको क्लिक कर देना उसके बाद में बिल आइकन आएगा उसे बी क्लिक कर देना इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ जो भी लॉंडरी बिजनेस कर रहा है तो उसके साथ में जर सब्सक्राइब कीजिए लाल कलर का बटन क्लिक कर देना उसके बाद में बेल आइकन आएगा उसे भी क्लिक कर देना जय एहिन वंदे मातरा भारत माता कीजिए जय स्री राम धन्यवाद क्रेंड्स